Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Institute of Technology Tirupati, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान तिरुपति की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसके फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन इनवाइट की गई है वो आपके वेरियस पोस्ट के लिए यहाँ पर इनवाइट की गई है, जिसमें आपके एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की वैकेंसी है, असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी है, इसके अलावा टेक्निकल ऑफिसर की वैकेंसी आपकी यहाँ पर मल्टीपल पोस्ट रहेंगी, डेप्यूटी लाइब्रेरियन की वैकेंसी है, horticulture officer, junior technical superintendent, junior technician की वैकेंसी है, इसके अलावा डेप्यूटी रजिस्ट्रार की, असिस्टेंट रजिस्ट्रार की और यहाँ पर फ्रेंड्स जूनियर हिंदी असिस्टेंट की या जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी आपकी रहेंगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये पोस्ट है इसके अकॉर्डिंग आपको जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशंस चेक करनी है वो आपको मिल जाएंगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर। अगर आप एलिजिबल हैं तो उनतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी कंडीशन जैसे मैंने कहा डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी। और इसमें फ्रेंड्स दो सौ रुपये फीस है जनरल ओबीसी कैंडिडेट को, और फीमेल कैंडिडेट या एससी एसटी कैंडिडेट या पीएच कैंडिडेट के लिए कोई भी फीस नहीं है और ऑनलाइन आप अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने का जो लिंक है वो सब डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जो कि ये इसका होम पोर्टल है। अप्लाई ऑनलाइन के वीडियो को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे फ्रेंड्स आपको लेटेस्ट अपडेट मिल सके। तो friends, Indian Institute of Technology के स्टाफ रिक्रूटमेंट का ये online form fill up video है, जिसमें फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आपके पास अकाउंट होना चाहिए। अकाउंट बनाने के लिए आपको क्रिएट न्यू अकाउंट का ऑप्शन यहाँ मिल जाता है। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एक यूज़र नेम देना है। कैसा भी यूज़र नेम आप दे सकते हैं, अगर वो अवेलेबल हुआ तो वो आपको यहाँ पर शो करेगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देनी है आपकी मेल आईडी। तो आपकी जो भी active and valid mail ID है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर फिल करेंगे। ये फिल करने के बाद फ्रेंड्स आपको नीचे दिए गए इस कैप्चा कोड को फिल करना है और उसके बाद यहाँ से क्रिएट न्यू अकाउंट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक मैसेज मिलेगा, एक welcome message, जिसमें फ्रेंड्स आपके जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपकी मेल आईडी पर आपको सेंड कर दिए गए हैं। तो जो भी मेल आईडी आपने यहाँ पर डाली है, जो भी फिल की है रजिस्ट्रेशन करते वक्त, उस पर जाकर आप इनबॉक्स में जाएंगे, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक मैसेज मिल जाएगा रीसेट पासवर्ड का, जो कि वन टाइम लॉगिन आपके लिए रहेगा। आप इस लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपको लॉगिन करना है, जिसमें आपको रिक्वेस्ट करनी है न्यू पासवर्ड के लिए। तो आप अपना जो यहाँ पर ईमेल आईडी है वो दे सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स आपका यूजर नेम आप दे सकते हैं। इस कैप्चा कोड को फिल करके आप ईमेल न्यू पासवर्ड पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दोबारा से एक मैसेज मिलेगा कि फर्दर इंस्ट्रक्शंस आपके मेल आईडी पर आपको सेंड कर दिए गए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स मेल आईडी ओपन करने के बाद आपके सामने यहाँ पर दोबारा से एक लिंक मिलेगा। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक पासवर्ड जनरेट करना है। पासवर्ड में फ्रेंड्स आपके lower case, upper case number आपके यहाँ पर होने चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर्स होने चाहिए। तो आप यहाँ पर कोई भी अपने अकॉर्डिंग पासवर्ड जनरेट करेंगे। बस इन यहाँ पर जो भी आपको गाइडलाइन दी गई है उन गाइडलाइन के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर डिटेल्स को फिल करना है। तो ये आप यहाँ पर पासवर्ड को कंफर्म कर देंगे। पासवर्ड कंफर्म होने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है सेव का, आप यहाँ से इसको सेव कर सकते हैं। सेव करने के बाद फ्रेंड्स आपकी जो डाटा है वो सेव हो जाएगी और यहाँ पर फ्रेंड्स आपके सामने जो ये पोर्टल है यहाँ पर आपको पोस्ट की डिटेल्स भी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको ऑप्शन मिल जाएंगे प्रोफाइल के, बेसिक प्रोफाइल के, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, सर्टिफिकेट का, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, प्रिंट या पेमेंट स्टेटस का। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर करना है माई प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक, जिससे आप अपना प्रोफाइल कंप्लीट कर सकें। तो ये है आपका बेसिक प्रोफाइल एडिट ऑप्शन। तो जिसमें फ्रेंड्स सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो बेसिक जानकारी है इसमें आपको फिल करना होगा आपका नाम, और ये आपके टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आप फिल करेंगे। आपका फादर नेम आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद आपको देना है आपका डीओबी, डेट ऑफ बर्थ। तो आप यहाँ पर इस कैलेंडर के माध्यम से आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है, सिटीजनशिप आपकी बाई बर्थ है, बाई डोमिसाइल है, वो आप सेलेक्ट करेंगे। कैटेगरी आपकी क्या है, general, EWS, SC, ST, OBC, वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो आप नो करेंगे। सेंट्रल स्टेट से आपके गवर्नमेंट में आप काम करते हैं तो यस या नो कर सकते हैं। रेगुलर या परमानेंट एम्प्लॉय हैं एनी आईआईटी में तो भी आप यस या नो कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है तो आप यहाँ पर यस या नो करेंगे। आपका कोई भी टेन डिजिट का मोबाइल नंबर और एक अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर आपको देना है, मतलब दो नंबर आपको यहाँ पर देने होंगे। आपकी मेल आईडी आपकी आ चुकी है, एक अल्टरनेटिव मेल आईडी भी आपको देनी होगी, जिससे अगर इस पर कोई भी संपर्क आपसे ना हो तो आपको सेकंड मेल आईडी भी आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए। इसके बाद है आपका एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, तो आपका पूरा एड्रेस आप यहाँ पर लिखेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो डिटेल्स हैं वो इंक्लूड होना चाहिए पिन कोड और आपका कंट्री। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो है आपका पूरा इस जो आपकी डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ पर मेंशन कर देनी है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप चाहें तो अलग से भी लिख सकते हैं स्टेट, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका पिन कोड, जिस तरह से आप लिखना चाहें वैसे आप लिख सकते हैं, या डायरेक्टली आप यहाँ पर नॉर्मल ऐसे भी अपना जो एड्रेस है वो आप एंटर कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा आप अपना एड्रेस किस हिसाब से यहाँ पर लिखना चाहेंगे। ये लिखने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप इसको कॉपी पेस्ट कर सकते हैं या दोबारा से एंट्री कर सकते हैं। इसके अलावा कोई अदर इन्फॉर्मेशन है आप देना चाहें दीजिए, नहीं तो ब्लैंक छोड़िए। अब यहाँ पर कितना टाइम चाहिए आपको ज्वाइन करने के लिए, तो आप यहाँ पर मंथ्स में बताएंगे, तो सबसे मिनिमम आप मंथ जो लिख सकते हैं वो आप लिख देंगे। आपके प्लेस का नाम लिखेंगे, आप इस फॉर्म को कहां से फिल कर रहे हैं, मतलब आपका जो डिस्ट्रिक्ट है, गांव है, उसका नाम आप ले सकते हैं। और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट आप यहां से कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है अब आपका फाइल अपलोड सेक्शन। तो यहाँ पर देखिए आपको जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं उसका साइज आपको यहाँ पर दिया गया है। अब आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है, आपका सिग्नेचर है, आपका कम्युनिटी सर्टिफिकेट है। मैंने ओबीसी इसलिए सेलेक्ट किया था जिससे आपको पता लग जाए कि आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना है। अगर आपका ईडब्ल्यूएस है तो आप ईडब्ल्यूएस अपलोड यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आप ex serviceman, PH candidate, NOC, मतलब कोई अगर आप पहले से कार्यरत कर्मचारी हैं गवर्नमेंट या किसी भी सेमी गवर्नमेंट में, तो आपको एनओसी भी देनी होगी। तो ये आपको यहाँ पर साइज और आपको यहाँ पर जेपीजी फॉर्मेट का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। आप अपने अकॉर्डिंग डॉक्यूमेंट्स को जो भी आपको यहाँ शो करते हैं वो आपको यहाँ पर अपलोड करना मैंडेटरी होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर आपका प्रीव्यू सेक्शन ओपन हो जाएगा और प्रीव्यू सेक्शन में आपके फोटो साइन आपको देखने को मिलेंगे। अब आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन ऐड करनी है तो आप ऐड क्वालिफिकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर आपके सामने जो ये बॉक्स है इसमें फ्रेंड्स आपको आपकी जो भी क्वालिफिकेशन आपके पास है वो आपको यहाँ पर फिल करना मैंडेटरी होगा। अब आपको यहाँ पर एसएससी या इंटरमीडिएट, आईटीआई, आपके डिग्रीज की डिटेल आपको सब देखने को मिल जाती है। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, अप्लाई कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको डिटेल्स फिल करनी होंगी। सबसे पहले आप एसएससी की डिटेल फिल करेंगे। यहाँ पर है आपका स्पेशलाइजेशन, तो आप यहाँ पर कोई भी स्पेशलाइजेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर इनमें से कोई स्पेशलाइजेशन आपको नहीं मिलता है आप यहाँ पर इसमें अदर चूज कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो स्पेशलाइजेशन है वो आप दे सकते हैं। तो अगर टेंथ के लिए बात करें तो आप यहाँ पर ऑल जनरल सब्जेक्ट्स एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका यूनिवर्सिटी या फिर आपका इंस्टीट्यूट का नाम, तो अपने बोर्ड का नाम भी आप देना चाहें वो दे सकते हैं, अपने इंस्टीट्यूट का देना चाहें वो आप दे सकते हैं। आपका डिवीजन कौन सा है वो आपको देना है, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर आपको डेट, मंथ एंड ईयर सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है अब आपका परसेंटेज सिस्टम है तो परसेंटेज, सीजीपी सिस्टम है तो सीजीपीए, ये आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका यहाँ पर सिस्टम है, पासिंग सिस्टम, वो आप अपलोड करेंगे। और इसके बाद यहाँ पर सर्टिफिकेट और आपकी जो मार्कशीट है सिंगल फाइल पे पीडीएफ फॉर्मेट में आप यहाँ अपलोड करने वाले हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मिलता है I have added का ऑप्शन, तो अभी आपने ऐड नहीं किया है तो आप यहाँ पर और अपनी क्वालिफिकेशन को ऐड करना चाहें ऐड मोर पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो आपकी डिग्री, डिप्लोमा या फिर इंटरमीडिएट डिटेल आप देना चाहें, आपका स्पेशलाइजेशन इनमें किस में है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। स्पेशलाइजेशन मिलता है अच्छी बात है, नहीं मिलता है तो आप अदर भी सेलेक्ट करके बता सकते हैं। नहीं तो फ्रेंड्स आप कोई भी एक सब्जेक्ट को चूज कर लेंगे। सेम आपके यहाँ पर आपको बोर्ड का नाम, आपका जो friends passing year, passing month है, आपका डिवीजन है और इसके अलावा आपका परसेंटेज सिस्टम है, सीजीपी सिस्टम है और यहाँ पर आपको same certificate and marksheet PDF format में अपलोड करनी होगी। अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स आप यहां से इसको डिक्लेयर कर देंगे और डिक्लेयर करने के बाद आप दोबारा से ऐड मोर पर क्लिक करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने दोबारा से ये बॉक्स आ जाएगा। अब यहां पर अब आपके पास जो भी क्वालिफिकेशन है वो आप यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है वो आप यहां पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहां से स्पेशलाइजेशन बता सकते हैं और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अगर मान लीजिए स्पेशलाइजेशन नहीं मिल रही है तो आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है।
इसके बाद आपको यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट का नाम आपको देना है। इसके बाद सेम आपका वही प्रोसीजर है, डिवीजन, आपका passing month and year, percentage और इसके बाद आपका सर्टिफिकेट और आपके जो भी मार्कशीट्स हैं वो कंबाइन करके पीडीएफ में आप अपलोड करेंगे। यहाँ से इसको डिक्लेयर करेंगे और अगर आपके पास और कोई क्वालिफिकेशन है आप ऐड मोर कर सकते हैं, नहीं तो इसको फिर यहाँ से आप सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ अपडेट हो जाएगी। इसके बाद है आपका एक्सपीरियंस सेक्शन, तो यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस ऐड करने के लिए ऐड एक्सपीरियंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपका जो नेम ऑफ the organisation है, किस कंपनी में आप काम करते हैं, करते थे। इसके बाद डेजिग्नेशन, किस पोस्ट पर आप काम करते थे, कब से कब तक आपने काम किया, आपका जो काम करते थे उस पोस्ट पर क्या काम करते थे, तो उसकी जानकारी आप दे सकते हैं। आपकी मंथली सैलरी क्या थी वो आपको बताना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए इस तरह से कॉमा नहीं लगाने, डायरेक्टली आप यहाँ पर एंट्री करेंगे। आपका experience and salary certificate PDF format में आप यहाँ अपलोड करेंगे। अगर फ्रेंड्स आपके पास मल्टीपल कंपनी में काम करने का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है आप एड मोर कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको डायरेक्टली सबमिट यहाँ से कर देंगे। ये फ्रेंड्स आपका जो क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस सेक्शन है ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद सर्टिफिकेट ऑप्शन है, आप यहाँ से सर्टिफिकेट को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट है तो उसका जो नाम है वो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। वो सर्टिफिकेट आपको कब मिला है, सर्टिफिकेट की वैलिडिटी क्या है, सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है और उसके बाद यहाँ से आप इसको भी सबमिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी आपके पोस्ट है उस पोस्ट के अकॉर्डिंग जो भी आपसे मांगा है उस पोस्ट के अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर डिटेल्स को एंटर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आएगा next option, you can apply to the post. तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर किस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं, ये आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर है। इसके बाद है पोस्ट अप्लाइड फॉर। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहें उस पोस्ट को आप सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद आप चेक करेंगे कि आपने सारी डिटेल सही फिल की है और जो क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग डिटेल्स आपने फिल की है और उसके बाद ही आप सबमिट टैब पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मैसेज मिल जाएगा कि आपने जूनियर असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर दिया है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए आपको जो आपका डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म है ये ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर फीस में अगर आपको छूट मिली है तो फीस एग्जेम्प्टेड का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको फीस में छूट नहीं मिली है उस कंडीशन में click here to pay application fees पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका state bank collect system open हो जाएगा। आप इसे डिक्लेयर करेंगे, प्रोसीड करेंगे और इसके बाद यहाँ से आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है किस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं। तो सबसे लास्ट में है स्टाफ रिक्रूटमेंट का, आप इस पर क्लिक करेंगे। नेम ऑफ the post आप सेलेक्ट करेंगे, किस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं वो आप सेलेक्ट करेंगे। आपका एप्लीकेशन नंबर, आपका नाम, आपका जेंडर, आपकी कैटेगरी कौन सी है इनमें से, इसके अलावा पीएच कैंडिडेट आप हैं या नहीं है, आपकी मेल आईडी, आपका mobile number, date of birth, application fees आपको यहाँ शो करेगी। रिमार्क आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं, पेमेंट या फीस लिखना चाहें लिख सकते हैं। इसके बाद नाम, date of birth, mobile number, mail ID, captcha code डालकर सबमिट करेंगे और किसी भी बैंक के ATM card, debit card, credit card, net banking से आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद ही फ्रेंड्स आगे की जो प्रोसेस है वो आप स्टार्ट कर पाएंगे।
इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक मैसेज मिलता है, एप्लीकेशन फीस का जो अपडेशन है वो फ्रेंड्स कम से कम टू वर्किंग डेज यहाँ पर ले सकता है। अगर वो यहाँ पर आपको पेमेंट स्टेटस शो नहीं करता तो फ्रेंड्स आपको टेंशन नहीं लेनी है, कम से कम two days working days, banking working days आपको वेट करना है, वो अपडेट हो जाएगा। और इसके बाद आप यहाँ से इसका जो प्रिंट है वो भी निकाल कर अपने पास रख सकते हैं। आपको प्रिंट या डाउनलोड एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करने की जरूरत नहीं है, आपको बस ये ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। अगर आप मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें, मल्टीपल के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। अब जैसे एक्सपीरियंस की बात करें तो मैंने यहाँ पर कुछ फिल नहीं किया, ये इसलिए फिल नहीं किया क्योंकि हमने जिस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है वहां पर फ्रेंड्स कोई भी सर्टिफिकेट या फिर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा, इसलिए हमने इसको ब्लैंक छोड़ दिया है। और आप डायरेक्टली अपना जो प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख सकते हैं, आपका फॉर्म यहां पर कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की Indian Institute of Technology Tirupati का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टाफ वैकेंसीज के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी डिटेल मैंने आपको प्रोवाइड की है, अगर आपको ये पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.